है गाइस चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाए ताकि आपको नई वीडियो नोटिफिकेशन मिलता रहे तो जल्दी से सब्क्राइब कर लीज़े चैनल को मेरे पास काफी कोमेट्स आते हैं जिसके इंदर मुझे बोलते हैं अच्छी कंपरी लेकरें जहांपर हमें अर्जंट लोन मिल जाए इंस्टेंटली लोन मिल जाए तो गाइस अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेंगे तो आपको समझ आजएगा कि आप घर मेटें अपन लाइक कर देना और अग्राव एक नहीं में मैंने पहले बार ये वीडियो देख रहे हैं चैनले लो सब्सक्राइब कर लेना तो चले देखते हैं कौन से कंपणी जहां पर आप ले सकते हैं पूरे एक अजार से एक लाग रुपे तक का लोन चले सुरू करते हैं गाइज आपका भाई आपके लिए जो कंपणी लेकर आया है ना पूरी इंडिया के अंदर नंबर वन ये कंपणी है केवल 30 सेकंड के अंदर यहां पर लोन मिल जाता है यहां पर आपको मैं 25,000 रुपे का लोन अपने बैंक अकाउंड के अंदर लेकर दिखाने वाला समझा जाएगा अगर आपने वीडियो पूरा ना देखा तो फिर आप बोलेंगे भाई यह फेक वीडियो बना रहा है ठीक है क्रेट भी अप्लिकेशन को को नहीं जानते ही तो आप सभी को पताएगा इस एक लिंक में डिस्क्रिप्सिन में रखा है जैसे आप उस पर क्लि रुपे तक के लोन के लिए अपलाई ठीक है अगर मैं बात करूं यहाँ पर डिटेल में इस कंपनी की तो आप यहाँ पर दे सकते हैं 4.5 रेटिंग है 440 के रिवी मुल चुके इस अप्लिकेशन को 10 मिलियन प्लस डाउनलोड की जा चुकी है ठीक है अगर मैं और डिटेल म आपको यहाँ पर लगने वाला है 0% से लेकर 39.45% पर NM के साथ साथ आपको यहाँ पर इंटरस्ट लगने वाला है for example अगर आप यहाँ पर 50 आप एक लोन लेना चाहते हैं 22% पर NM के इंटरस्ट पर 91 दिन के लिए तो भाई आपको यहाँ पर टोटल इंटरस्ट देना और किवल 30 से 40 सेकंड के अंदर लोन आपके बैंक अकाउंट के अंदर आपको यहाँ पर मिल जाती है नहीं है की ना तो पूरा वीडियो देख लिए न मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ 25,000 रुपे का लोन लेकर अपने बैंक अकाउंट के अंदर अगर मैं Elisibility क की बात करें तो आप इंडियर रेजिडेंस होने चाहिए कि साल की उमर कम से कहम आपकी होनी चाहिए और आपके पास रेगुलर सोर्स मंथली इंकम आपके पास आनी चाहिए ठीक है तो लोन लेने के लिए सिंप्ली आपने सबसे पहले application को डाउनलोड करना है डाउनलोड कर तो अगर आप इसके अंदर रिस्टिसन करना चाहते हैं तो एक वीडियो का लिंक में डिस्क्रिप्सिर में दे रखा जिसके अंदर मैं आपको कम्प्लीट बता रखा है किस तरी किसा आपने इसके अंदर साइन अप करने के बाद लोन के लिए अपलाई करना है मेरे पास बहुत इसके कमेंट्स आते हैं जिसके अंदर मुझे बोलते हैं यहाँ पर लोन नहीं मिलता है तो मैं केवल यह वीडियो उनके लिए लेकर आया हूँ उनको दिखाने वाला होगी भाई यहाँ पर लोन मिलता है और किवल 30 सेकंड के अंदर लोन मिलता है जी है आपने बिल्कुल सही सुना 25,000 रुपे का लोन मैं अपने बैंक अकाउंट के अंदर आपको यहाँ पर लाइप्रूफ के साथ लेकर दिखाने वाला हूँ क्रेट भी अप्लिकेसिर मैंने यहाँ पर ओपन कर रही है 15,000 25,000 रुपे का लोन मेरा यहाँ पर अलोक है एक लाख रुपे का लोन मेरा यहाँ पर अभी लोक है तो गाईज 25,000 रुपे का लोन लेने के लिए गैट लोन पर क्लिक करना होगा 15,000 रुपे का लोन के लिए भी यहाँ पर get loan पर click करना होगा तो चले मैं यहाँ पर 25,000 रुपे का लोन लेकर दिखाने वाला हो तो guys आप यहाँ पर दे सकते हैं अगर मैं यहाँ पर 25,000 रुपे का लोन लू और 53,000 रुपे की installment यहाँ पर हो जाएगी 26,500 रुपे का total repayment मुझे यहाँ पर करना होगा मैं यहाँ पर apply करने वाला हूँ एक coupon जो 4,400 रुपे का है और यह 4,400 रुपे मैंस होगे मेरे processing fees में से अब मेरे bank account के अंदर मुझे मिलेंगे 23,800 रुपे और total repayment मुझे करना है 26,500 रुपे गा तो गाई simply आपने यहाँ पर loan लेने के लिए get it now पर click करना होगा जैसे आप get it now पर click करेंगे next पर आपके सामने कुछ इस तरीके से open होने वाला है तो गाई यहाँ पर schedule दे रखा है कौन सी तारिक को आपकी installment कटने वाली है 5 EMI के लिए मैं यहाँ पर यह loan ले रहा हूँ 53,500 रुपे की मेरी हर मेन installment यहाँ पर जाने वाली है अगर आप late fees करते हैं, overdue करते हैं अपनी किसी भी installment को तो 500 रुपे आपको penalty यहाँ पर देनी होगी तो guys simple जैसे आप continue पर click करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर loan propose करना है किस चीज के लिए आप यह loan ले रही है तो guys option यहाँ पर दे रखा है इनमें से आप कोई भी option select कर लिजे जैसे मैं यहाँ पर करने वाला wedding expense के लिए उसके बाद continue करना है continue पर click करने के बाद आपको यहाँ पर bank account add करना है अगर पहले से add है तो उसको select कर लेना है कौन से bank के अंदर आप यहाँ पर loan लेना चाहते है terms and condition को आपने यहाँ पर accept करना है continue to sign agreement पर आपने click करना है आप यहाँ पर दो तरीके से sign agreement कर सकते हैं एक digital sign with face ID और दूसरा e-sign with आधार e-sign with आधार से अगर आप यहाँ पर करेंगे e-sign agreement तो आपके आधार card से आपको mobile number link होना चाहिए आप यहाँ पर digital sign with face ID कर दीजी यह simple और आसान होता है तो गाईज मैं यहाँ पर एक OTP दूँगा मेरे पास एक OTP आएगी मैं register mobile number पर sign agreement मेरे पास आचुका है request OTP to sign पर आपने click करना होगा उसके बाद गाईज आपने यहाँ पर terms and condition को इसकी accept करना होना agree करना है sign now पर click करना है उसके बाद आपके पास एक OTP आएगी automatically OTP पर add हो जाएगी submit कर देना है submit करने के बाद आपको यहाँ पर face ID verification करना होगा आपको यहाँ पर एक selfie अपनी upload करनी होगी ठीक है तो आपने इसको दो बार अलोग करना है proceed कर देना है proceed करने के बाद guys आपको यहाँ पर अपनी selfie upload करनी होगी आपकी selfie clear आनी चाहिए ठीक है तो मैंने यहाँ पर अपनी selfie upload कर दी selfie upload करने के बाद मेरा जहाँ पर e-sign agreement successfully हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते है जो next page हमारे सामने है वो कुछ इस तरीके सोने वाला simply आपने proceed पर click कर देना है तो चली मैं यहाँ पर proceed पर click कर देता हूँ proceed पर click करने के बाद guys यहाँ पर यह बोल रहे कि भाई आप थोड़ा wait कर लिजे आपकी जो loan amount हम अभी यह घंटे के अंतर आपको देदेंगे लेकिन guys यहाँ पर केवल 30 से 40 सेकंड के अंदर यह loan मुझे मिलने वाला है आप यहाँ पर देख सकते है credit b का notification मेरे पास आ चुका है कि आपका loan अपर हो चुका है जैसे मैंने इसको यहाँ पर एक बार refresh किया तो यहाँ पर देख सकते है disperse हो चुके है मेरी loan मेरे bank account के अंदर चली आपको यहाँ पर मैं message भी दिखा देता हूँ मेरे पास message जो है आ चुका है ठीक है यह रा message मेरे bank account के अंदर जो है मुझे 23,861 रुपे मिल चुके है तो गैस मुझे उम्मीद आप नहीं बोलेंगे आपकी भाई यहाँ पर loan नहीं मिलता है मैंने आपको यहाँ पर life proof के साथ loan लेकर दिखा है आपने bank account के अंदर पूरे तक्रीबन 24,000 रुपे कलोन मुझे यहाँ पर मिला है और तक्रीबन 2,000 रुपे एक्स्टा जाने वाले है 5 महिने में तो भाई कोई ज़्यादा interest भी नहीं जा रहा है आपका तो आप यहाँ पर loan के लिए apply कर सकते है और गैस आप यहाँ पर देख सकते है जब मैं 25,000 रुपे कलोन का repayment कर दूँगा से पूरे 25,000 रुपे का मुझे उम्मीद आपको अच्छी लगे कि वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक कर दिना मेरे भाई और अगर आप एक नए मिमाने पहली बार यह वीडियो देख रहे चैनल देरो सब्सक्राइब कर लिना तो चलिए गाइस मिलते हैं के लेकिने वीडियो साथ आज के लिए बस यतना ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अगर आप इसका कम्प्ली डिस्टब देखना चाहते हैं किस तरी साब ने इसके अंदर रिजिस्टरसन करना है एक दूसरी वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्स ने मिल जाए को वीडियो देखकर आप यहाँ पर जो है लोन के लिए अपलाई कर सकते हैं कुम्प्ली डिस्टब मैंने उसके अंदर बता रखा है तो चलिए गाइस मिलते हैं लेकिने वीडियो साथ अकिल वहीं सितना यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंकिसो मच